दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं व्रत की बहुत ही आसान एकदम नए नाश्ते की रेसिपी, जिसमें आपको न तो साबूदाना भिगोने की ज़रूरत पड़ेगी न आलू उबालने की। कम तेल कम टाइम में आप इसे झटपट बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने आधा कप साबूदाना ली है। इसे पैन या कढ़ाई में डालेंगे और एक से दो मिनट तक रोस्ट कर लेंगे। साबूदाने का कलर चेंज नहीं करना है, बस हल्का भून लेना है जिससे साबूदाने से नमी निकल जाए। दो मिनट तक मैंने इनको सेक ली है। अब गैस ऑफ कर देंगे और ठंडा होने के बाद इनको मिक्सर जार में डालकर पीस लेंगे। और देखिए, इसका मैंने पाउडर नहीं बनाया है, इस तरह से थोड़ा दरदरा रखा है, जैसे सूजी होती है ना उसी तरह से। इनको एक बॉल में निकाल लेंगे। अब इसी मिक्सर जार में हम ले रहे हैं दो मीडियम साइज के कच्चे आलू। आलूओं को काटने के बाद पानी से धुल लीजिएगा जिससे कि इनका स्टार्च निकल जाए। इसमें दो से तीन हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा और थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और इनको बिना पानी डाले महीन पीस लेंगे। अब इस पेस्ट को साबूदाने वाले बाउल में डाल देंगे। जार में लगे पेस्ट में मैंने दो से तीन टेबल स्पून पानी डालकर ले ली है। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक छोटा चम्मच मैं इसमें सेंधा नमक डाल रही हूँ। व्रत में आप जो नमक खाते हो वो ले लीजिएगा। एक चौथाई कप मैंने रोस्टेड मूंगफली को पीस कर ले ली है, ये डाल देंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर मूंगफली पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहें तो सिर्फ आलू साबूदाने से भी ये नाश्ता बना सकते हैं। मूंगफली से नाश्ते का टेस्ट थोड़ा और बढ़ जाता है। तो सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर ली है। दो से तीन टेबल स्पून पानी मैंने इसमें और डाली है। तो आधे कप साबूदाने के लिए हमें इसमें लगभग आधा कप पानी डालना है और इनको अच्छे से मिला लेना है। और देखिए, ये काफ़ी थिक है, साबूदाना अभी फूलेगा तो ये और भी ज़्यादा थिक हो जाएगा। तो अभी हम इसे साइड में रख देते हैं। अब यहाँ पर मैंने केक टिन ली है, आप इसकी जगह थाली ले सकते हैं, प्लेट ले सकते हैं। इसे ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और अब इसमें ये आलू साबूदाने का मिक्सचर डाल देंगे और स्पैचुला की हेल्प से इसे बराबर से फैला लेंगे। साबूदाना अभी फूलेगा तो ये अच्छे से जम जाएगा। आप चाहें तो इस मिश्रण से छोटे-छोटे बॉल्स बना सकते हैं, टिक्की का शेप दे सकते हैं। मैं इसे बर्फी का शेप दे रही हूँ तो मैंने इसे ट्रे में अच्छे से फैला लिया है। अब हम इनको 10 मिनट सेट होने के लिए रख देंगे।
दस मिनट हो गए हैं और ये देखिए, ये अच्छे से जम गए हैं। तो चलिए अब हम इनके पीसेज कट कर लेते हैं। तो बस चाकू लीजिए और इनको जिस शेप में चाहें उस शेप में काट लीजिए। एक बार किनारे की तरफ भी चाकू लगा लीजिएगा, जिससे ये आसानी से निकल जाएंगे। अब बीच में चाकू लगाइए और इनको इस तरह से निकाल लीजिए। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल भी चिपके नहीं हैं और बहुत आसानी से निकल जा रहे हैं। इस तरह से बनाकर आप इनको दो से तीन दिन तक फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब भी खाना हो आप इनको फ्राई करके खा सकते हैं। तो इनको फ्राई करने के लिए मैंने पैन में दो टेबलस्पून तेल गरम कर ली है। इसमें हम ये एक एक करके पीसेस डाल देंगे जितना कि पैन में आ जाए और इनको मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे। और जब ये एक तरफ से गोल्डन हो जाए तब हम इनको दूसरी तरफ पलट लेंगे और दूसरी तरफ से भी गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। और दोस्तों, यहाँ पर मैं इनको सेलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहे तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं, पर कम तेल में भी ये क्रिस्पी फ्राई हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा ऑयली भी नहीं होते हैं। तो देखिए दोनों तरफ से इनका कलर गोल्डन हो गया है। तो अब हम इनको निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं ये कितने कुरकुरे बने हैं, अंदर से सॉफ्ट होते हैं और बाहर से एकदम क्रिस्पी। इस तरह से मैंने सारे नाश्ते फ्राई कर ली है। इनको आप दही के साथ या व्रत वाली हरी चटनी के साथ सर्व करिए, ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। थोड़ी सी मैंने हरी मिर्चें भी फ्राई कर ली है और देखिए ये बहुत ज़्यादा ऑयली भी नहीं हुए हैं, बहुत कम तेल में फ्राई हो जाते हैं और ये बहुत जल्दी बन जाते हैं। तो दोस्तों ट्राई करिए और रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।